पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह के हमीरपुर दौरे के दौरान पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष सुखविंदर सिंह सुक्खू और जिला कांग्रेस हमीरपुर पर ताबड़तोड़ हमले किए जाने पर हमीरपुर कांग्रेस नेता मुखर हो गए हैं। हमीरपुर में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सदस्य सुनील शर्मा, जिला कांग्रेस सेवादल अध्यक्ष मदन लाल कौंडल, कांग्रेस महासचिव राजेश सिंह ने संयुक्त पत्रकार वार्ता में पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह को खरी खोटी सुनाते हुए फिजूल बयानबाजी न करने की नसीहत दी है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सदस्य सुनील शर्मा ने पूर्व सीएम वीरभद्र सिंह पर नकली दबाव बनाने का आरोप लगाया और कहा कि वीरभद्र सिंह ने छह बार प्रदेश की बागडोर संभाली, लेकिन आज तक कभी भी सरकार को दोबारा सत्तासीन करने में नाकाम रहे। उन्होंने कहा कि वीरभद्र सिंह की सरकार की नाकामी के कारण ही कांग्रेस पार्टी सत्तासीन होने से नाकाम रहती थी, लेकिन अगर उस समय इस पर कोई टिप्पणी की जाए तो अनुशासनहीनता मानी जाती थी।
हिमाचल प्रदेश में ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू जी ने तमाम जिलों में संगठन को मजबूत किया है। जहाँ तक उनका बयान जो कि जिला हमीरपुर कांग्रेस के ऊपर आया है वीरभद्र जी का, जिला कांग्रेस ने मजबूती से काम किया है। जिला कांग्रेस अध्यक्ष नरेश ठाकुर जी ने हर ब्लॉक में, हर डिपार्टमेंट में मीटिंग करी है, कार्यक्रम किए हैं। लेकिन वीरभद्र जी का जो भी बयान एक बार की बात नहीं है, वो बार बार हमीरपुर में आते हैं और ऐसे बयान देते हैं जिसमें उनकी व्यक्तिगत मंशा जाहिर होती है। उनको सुक्खू जी की निंदा, जिला हमीरपुर की निंदा, कांग्रेस संगठन की निंदा करना एक ही तरह का वो बयान बार बार देते हैं। अब ना जाने उनकी क्या मंशा है, लेकिन पूरा हिमाचल प्रदेश जानता है, पूरे हिमाचल प्रदेश के संगठन के लोग जानते हैं कि सुक्खू जी ने लगातार जिला के, ब्लॉक के हर दूर दराज क्षेत्रों के दौरे किए हैं, सेमिनार किए हैं, रैलियाँ रैलियाँ की हैं, संगठन के लोगों को मजबूत किया है और संगठन को मजबूत किया है। हाँ, अब तो यही मानना कहना पड़ेगा कि वो एक नकली दबाव बनाने की कोशिश करते हैं और सभी कायदे कानून को भूल जाते हैं। हमसे बहुत बड़े हैं और यकीनन तौर पर छः बार मुख्यमंत्री रहे हैं, लेकिन ये भी सत्य है कि छः बार जब मुख्यमंत्री बने, उनके कार्यकाल में चुनाव हुए। उनका अगर आप आंकलन करें तो उनके कार्यकाल में जो भी चुनाव हुए, हम उन चुनावों को नहीं जीत पाए, चाहे वो उनकी कमी रही हो, चाहे वो किसी और की कमी रही हो। लेकिन हिमाचल की जनता आ, हर पार्टी को पाँच पाँच साल का समय देती है, तो एक बार हम बनते हैं, एक बार वो बनते हैं। योग्य नेता होने के नाते चुनाव को जीतना, सरकार को रिपीट करवाना, ये भी उस किसी भी समय के जो मुख्यमंत्री रहे होते हैं, लोग सरकार के द्वारा काम करवाते हैं, उनकी बहुत बड़ी जिम्मेवारी होती है। तो जो पूर्व में हमारी हार हुई है, उसके लिए भी मुख्यमंत्री जी वीरभद्र सिंह जी को जवाब देना होगा। लेकिन क्योंकि हम छोटा मुंह बड़ी बात हो जाती है, वो कुछ भी कहें वो सही है, लेकिन संगठन का कोई व्यक्ति अगर कोई बात करता है तो उसके ऊपर सवालिया निशान बन जाते हैं। हमारा ये मानना है अनुशासन के दायरे में संगठन से ऊपर कोई नहीं है, चाहे वो आम कार्यकर्ता है या बहुत ऊंचे ओहदे पर बैठा हुआ राजनीतिज्ञ है।
पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष सुक्खू को लोकसभा टिकट पर वीरभद्र सिंह की टिप्पणी पर सुनील शर्मा ने कहा कि वीरभद्र सिंह के बयानों से शर्म आती है, क्योंकि कई बार वो ऐसे शर्मनाक बयान देते हैं जिससे जनता भी हंसती है। उन्होंने कहा कि पार्टी टिकट का फैसला हाईकमान करती है और हाईकमान के आला अधिकारियों के अलावा चयन कमेटी इसका फैसले पर सवालिया निशान लगाना उचित नहीं है।
कई बार तो हमें इस बात के ऊपर बड़ी शर्म सी महसूस होती है कि हमारे छः बार के मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह जी, जिनका हम आदर करते हैं, ऐसी भाषा का उपयोग करना, मैं तो एक छोटा सा कार्यकर्ता हूँ, लेकिन संगठन के जो पैमाना है, चाहे कोई छोटा हो या बड़ा हो, बराबर होते हैं। और हाई कमान जो कि हमारे सेंट्रल इलेक्शन कमेटी के लोग हैं, उनके किसी निर्णय को मूर्ख कहना और वो भी सार्वजनिक मंच से, ये बिल्कुल ही शोभनीय अशोभनीय है। और इसकी हम वीरभद्र सिंह सिंह जी की इसके बारे में हम क्या सलाह दें उनको। कई बार तो ऐसा लगता है जैसे कि वो मंच से भाषण दे रहे होते हैं और नीचे लोग मुस्कुरा रहे होते हैं। अब ये नहीं पता कि वो अपना मजाक बनाते हैं या संगठन का मजाक बनाते हैं। वो शायद इस बात को भूल गए हैं कि संगठन ही जो है वो ही मुख्यमंत्री बनाता है, वो ही विधायक बनाता है। और हाई कमान का फैसला, चाहे वो सुक्खू जी की बात हो, चाहे वो वीरभद्र जी की बात हो, चाहे वो किसी भी नेता की बात हो, हाई कमान का फैसला सर्वमान्य होता है।
लोकसभा चुनावों में टिकट के बयानों पर सुनील शर्मा ने कहा कि अक्सर पूर्व सीएम वीरभद्र सिंह के कान में जो भी कोई कुछ बोलता है उसे वह बयानों में कह देते हैं। उन्होंने कहा कि टिकट का फैसला हाईकमान करती है और कोई भी कांग्रेस संगठन का कार्यकर्ता पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ सकता है।
वीरभद्र सिंह जी भी जानते हैं कि जो टिकट का निर्णय होता है वो हाई कमान का होता है, महज कुछ लोगों को खुश करने के लिए। और कई बार तो ऐसा होता है कि उनके पीछे कोई खड़ा होता है, वो उनके कान में कोई बोलता है और वही वो अपने भाषण में बोल देते हैं। और मैं तो ये स्पष्ट कहना चाहूँगा कि कांग्रेस जो है वो किसी एक परिवार की या धन के ऊपर कोई राजनीति करने वाले की बपौती नहीं है। संगठन जो एक बहुत बड़ा संगठन है, कहाँ ये बताया गया है कि कोई मंत्री का बेटा हो, मुख्यमंत्री का बेटा हो, एमएलए का बेटा हो, वही चुनाव लड़ेगा। और किसी के ऊपर भी अपमानजनक टिप्पणी करना, संगठन का हर व्यक्ति बहुमूल्य है, उसका योगदान मूल्य है और कोई भी चुनाव लड़ सकता है। तो वीरभद्र जी भी जानते हैं कि वो ऐसी टिप्पणियां करके किसी व्यक्तिगत कारणों से वो ऐसी टिप्पणी करते हैं, इन टिप्पणियों को कोई मायने नहीं है। समय आएगा, हाई कमांड, प्रदेश election committee, central election committee Lok Sabha के टिकट का निर्णय लेगी। लेकिन हम संगठन के काम करते हुए हमारी एक ही इच्छा है और वो इच्छा है कि हम लोकसभा का चुनाव जीतें, हमीरपुर लोकसभा से कांग्रेस का उम्मीदवार चुनाव जीते। और हम सभी संगठन के लोग मिलकर के कांग्रेस के हाथ के नीचे, राहुल गांधी जी की दिशा निर्देश के नीचे खड़े होकर के उन आदेशों का पालन करते हैं। और सुखविंदर सिंह सुक्खू जी ने जितना भी संगठन का काम किया, उस संगठन का उद्देश्य एक ही है कि आने वाले लोकसभा चुनावों में जीत हो और ये किसी के मान अपमान की बात नहीं है। लेकिन श्री वीरभद्र सिंह जी जब भी हमीरपुर आते हैं, बार बार हमीरपुर आते हैं, उनका एक ही काम है सुक्खू जी की निंदा करना, संगठन के ऊपर टिप्पणी करना। जबकि हम सब लोग ये मानते हैं कि अब वो एक उम्र दराज नेता हो गए हैं, उनको मार्गदर्शन करना चाहिए। जैसे घर का कोई बुजुर्ग होता है, उनको उस भूमिका में आना चाहिए। अगर कोई कमी है तो उसको बंद कमरे में बैठ करके बात करें। सार्वजनिक मंच से ये घोषणा करना, इससे कि इससे तो अच्छा होता कि वो हमीरपुर में आते, भाजपा की नाकामियों के ऊपर बात करते, अनुराग ठाकुर के ऊपर बात करते, कांग्रेस के चुनाव जीतने के ऊपर बात करते, लेकिन उन्होंने कोई भी ऐसी बात नहीं की। तो इससे कांग्रेस को तो जो फ़ायदा होना है या नहीं होना है वो तो आने वाले लोकसभा के चुनाव में मालूम चलेगा, लेकिन उनकी व्यक्तिगत छवि उसके ऊपर भी लोग अब मजाकिया सवाल उठाने लग पड़े हैं।